Hi friends, welcome to Lawmate. I am Muskan Mandhyan, your legal guide. So guys, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं national power in international relations. International relations की पूरी प्लेलिस्ट आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। So I request you guys कि आप लोग प्लीज मुझे ध्यान से सुनते रहिए and let's start. National power basically वो एबिलिटी है, वो कैपेबिलिटी है किसी पर्टिकुलर नेशन की जिसके थ्रू वो अपना नेशनल इंटरेस्ट अचीव करता है या अपना गोल पूरा करता है। ठीक है, किसी भी नेशन का कुछ भी नेशनल इंटरेस्ट हो सकता है, अपने सिटीजन्स की सिक्योरिटी उसका एक नेशनल इंटरेस्ट हो सकता है, डेवलपमेंट उसका एक नेशनल इंटरेस्ट हो सकता है। तो इन सब चीज़ों को प्रोटेक्ट करने के लिए, इनको अचीव करने के लिए वो National Power का सहारा लेता है। जैसे ही उसका नेशनल इंटरेस्ट कोई वायलेट करने की कोशिश करता है, कोई दूसरी नेशन उसके सिटीजन्स को हार्म करने की कोशिश करती है, तो वो National Power फोर्स और थ्रेट का यूज करता है अपने नेशनल इंटरेस्ट को सिक्योर करने के लिए, राइट। चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज SUBSCRIBE जरूर करिएगा, शेयर जरूर करिएगा, ऐसे बहुत सारे इंफॉर्मेटिव वीडियोस आगे आने वाले हैं। पैडलफोर्ड एंड लिंकन के अकॉर्डिंग क्या है national power? Basically national power वो कॉम्बिनेशन है पावर का जिसके थ्रू एक पर्टिकुलर स्टेट अपना नेशनल इंटरेस्ट प्रोटेक्ट करता है, ठीक है, उसे फुलफिल करता है बाय यूजिंग फोर्स। और गैंग्स्की के अकॉर्डिंग National Power एक ऐसी एबिलिटी है जिसके थ्रू आप दूसरे का बिहेवियर इन्फ्लुएंस करते हो ताकि आप अपने गोल्स अचीव कर पाओ। तो जब तक कोई नेशन National Power का यूज नहीं कर पाती है, वो भले ही बड़ी हो बहुत ज्यादा, वो भले ही नेशन बहुत ज्यादा रिच हो, वो भले ही बहुत बहुत ज्यादा ग्रेट हो, लेकिन वो पावरफुल नहीं मानी जाएगी। क्यों? क्योंकि वो National Power का यूज ही नहीं कर पा रही है अपने गोल्स अचीव करने के लिए। तो वेल्दी होना, ग्रेट होना, इकोनॉमिकली बहुत ज्यादा पावरफुल होना, ठीक है, मिलिटरीली पावरफुल होना, लेकिन अगर आप National Power का यूज नहीं कर पा रहे हो अपने नेशनल इंटरेस्ट को सिक्योर करने के लिए, तो आप कहीं भी नहीं टिक पाओगे International Relations में। अब हम समझेंगे National Power का Nature, जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सभी वीडियो के नोट्स आपको हमारे Telegram channel law mate your legal guide पर मिल जाएंगे और भी बहुत रेलेवेंट इंफॉर्मेशन वहां पर मैं शेयर करती हूँ। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, प्लीज जाकर ज्वाइन कर लीजिए, शेयर जरूर से कर दीजिएगा। National Power में जो टर्म नेशन आ रहा है, ये नेशन का मतलब क्या होता है? ये term basically decision makers, statesman, diplomats, इनके पावर की बात करता है। ये वो लोग हैं जो हमारी नेशन को इंटरनेशनल फोरम्स पर रिप्रेजेंट करते हैं। तो जब हम बोल रहे हैं कि किसी नेशन का पावर इंक्रीज होता जा रहा है, तो हम क्या बोल रहे हैं? हम ये बेसिकली बोल रहे हैं कि जो डिसीजन मेकर्स है, स्टेटमेंट, स्टेट्समैन है, डिप्लोमैट्स है उस पर्टिकुलर नेशन के, उनका पावर इंक्रीज हो रहा है, राइट। जो हमारे बिहाफ पर हमको वहां पे रिप्रेजेंट कर रहे हैं, उनकी जब ताकत बढ़ती है तब हम कहते हैं a nation is powerful. Power का मतलब क्या है ये समझते हैं। अब National Power के कॉन्टेक्स्ट में अगर हमें पावर का मतलब समझना है तो हमें पावर और फोर्स, ठीक है, फोर्स एंड इन्फ्लुएंस, इन सारी चीजों के बीच में एक डिफरेंशिएट कर, डिफरेंशिएशन लाना होगा, इनके बीच में डिफरेंस को समझना होगा। तो अब हम वो समझेंगे।
फोर्स का मतलब होता है physical force, violence, police action करना, इम्प्रिजनमेंट करना, पनिशमेंट और वॉर करना, ये सारी चीजें फिजिकल फोर्स या फोर्स कहलाती हैं। तो फोर्स का मतलब ये बेसिकली होता है कि हम कोई फिजिकल एक्शन ले रहे हैं सामने वाले पे। अब पावर का मतलब क्या होता है? पावर का मतलब होता है साइकोलॉजिकली सामने वाले को कंट्रोल करना, और हम उसे कैसे कंट्रोल कर पा रहे हैं, because अगर वो हमारी बात नहीं मानेगा तो हम उसके ऊपर फोर्स यूज करेंगे। इस तरीके से सामने वाले को कंट्रोल करना। तो पावर बेसिकली एक साइकोलॉजिकल कंट्रोल कहलाता है, राइट। मैं आपको कंट्रोल कर रही हूँ, मेरा पावर है एक तरीके से, मेरा इन्फ्लुएंस है आपके ऊपर, तो अगर आप मेरी बात नहीं मानेंगे तो I shoot you. तो यहाँ पे अगर आप मेरी बात नहीं मानेंगे तो मैं फोर्स का यूज करूंगी आपके ऊपर, राइट। तो यही है पावर और फोर्स में डिफरेंस। पावर जो है वो फोर्स का यूज करता है टू कंट्रोल समबडी। तो जब तक मैं आपको धमका रही हूँ, थ्रेटन कर रही हूँ, ठीक है, कि मैं ये कर दूंगी अगर मेरी बात नहीं मानी, तब तक तो मैं पावरफुल हूँ। लेकिन जब मैं वो एक्शन आपके ऊपर कर दे रही हूँ, जब मैं आपको शूट कर दे रही हूँ, तो जो पावर है वो रिप्लेस हो जाएगा फोर्स से। Now I am actually using a force on you, right. ठीक है, तो हम पावर का मतलब समझ गए। जब हम किसी को धमका रहे हैं तो वो एक तरीके से फोर्स के बेसिस पर जब हम किसी को धमका रहे हैं तो वो पावर है, ठीक है। वहीं पे अगर हम लीगल पावर समझे, पॉलिटिकल पावर समझे तो क्या है, वहां पे भी एक तरीके का थ्रेट है, अथॉरिटी का थ्रेट है, राइट। अगर हमने किसी की पॉलिटिशियन की बात नहीं मानी तो उसके पास इतनी अथॉरिटी है, वो ये कर सकता है हमारे साथ, राइट। तो there is political power backed by authority. वहीं पे लीगल पावर, अगर हम कोई लॉ को फॉलो नहीं कर रहे हैं, हम किसी लॉ को वायलेट कर रहे हैं तो हमें इम्प्रिजनमेंट हो सकती है, तो it is backed by legal authority. तो ये होता है पावर। इन्फ्लुएंस आप कह सकते हो वो पावर से ज्यादा वाइड है उसका स्कोप, राइट। और जैसे कि पावर इतना डेमोक्रेटिक नहीं लग रहा है सुनने में, किसी को धमकाना is not democratic. वहीं पे जो इन्फ्लुएंस है वो थोड़ा डेमोक्रेटिक टर्म है, लेकिन इन्फ्लुएंस का इतना ज़्यादा यूज नहीं होता International Relations में, क्योंकि जो नेशंस पावरफुल है वो वही इन्फ्लुएंस यूज कर पाएंगी, जो नेशन कमजोर है वो अपना इन्फ्लुएंस थोड़ी एक्सरसाइज कर पाएगी। तो पावर का बहुत ज़्यादा बड़ा रोल है एक तरीके से International Relations में। तो पावर जो है वो अपना एक तरीके से फॉर्म बदलता रहता है, कभी वो फोर्स बन जाता है, कभी वो इन्फ्लुएंस बन जाता है। जब तक रशिया एक तरीके से धमका रहा था यूक्रेन को, ठीक है, जब तक रशिया एक तरीके से धमका रहा था यूक्रेन को, तब तक रशिया पावरफुल था। लेकिन जैसे ही रशिया ने एक तरीके से अटैक कर दिया यूक्रेन के ऊपर, तब हम कहेंगे रशिया ने फोर्स यूज किया है यूक्रेन के ऊपर, उसका पावर रिप्लेस हो गया फोर्स से। और चाइना का एक तरीके से हमें इन्फ्लुएंस देखने को मिलता है डब्ल्यू एच ओ पर, राइट, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन पर। ये मैं आपको समझाने के लिए बता रही हूँ सिर्फ, राइट, इस तरीके से मत लिखना एग्जाम में, ये चीज़ें मैं आपको समझाने के लिए, एक्सप्लेन करने के लिए बता रही हूँ, ठीक है। तो पावर दोनों ही चीज़ें बन सकता है, वो कभी फोर्स भी बन सकता है, वो इन्फ्लुएंस भी बन सकता है, स्टेबल नहीं रहता है वो, कभी वो फोर्स बन जाएगा, कभी वो इन्फ्लुएंस बन जाएगा। फाइनली अब हम Features डिस्कस करेंगे national power के। National power is both a means as well as an end, right.
मीन्स है वो कुछ अचीव करने का और वो एक एंड भी है, वो एक एंड गोल भी बन जाता है। तो National Power मीन्स कब होता है, राइट? वो एक मीन्स कब होता है? It is a means to control the behaviour of other states to accomplish a certain task और सर्टेन एंड, राइट? वो National Power एक मीन्स तब बन जाएगा जब हमें अपना कोई गोल अचीव करना है दूसरों को इन्फ्लुएंस करके, दूसरे स्टेट्स को इन्फ्लुएंस करके जब हमें कोई गोल अचीव करना है तो जो National Power है वो एक मीन्स बन जाएगा, वो एक जरिया बन जाएगा जिसके थ्रू हम अपना एक तरीके से गोल अचीव कर पाएंगे, राइट? तो National Power एक जरिया भी है जिसके थ्रू हम कुछ गोल्स अचीव करते हैं और वो खुद भी एक गोल बन जाता है, कब वो देखते हैं। लेकिन कुछ सिनेरियो में हर नेशन को पावर की जरूरत पड़ती है, ठीक है। ऐसा तो नहीं है कि हमारे पास अभी पावर है, हमें फ्यूचर में पावर की जरूरत नहीं पड़ेगी, नहीं, जब किसी नेशन से हमारा एक तरीके से वॉर होगा तब भी हमें पावर की जरूरत पड़ेगी। तो पावर एक गोल भी है जिसे हमें अचीव करना है, पावर एक मीन्स भी है जिसके थ्रू हम अपने एंड्स अचीव कर रहे हैं, peace, security, progress, development, status, सब कुछ हम पावर के थ्रू अचीव कर रहे हैं। वो एक मीन्स भी है, लेकिन वो एक एंड भी है, वो एक खुद में गोल भी है। क्यों? क्योंकि हमें और पावर की जरूरत पड़ेगी इन फ्यूचर, राइट? हम और ज्यादा मिलिट्री इक्विपमेंट्स लाते हैं, क्यों? क्योंकि हमें और पावर की जरूरत है, हमें और पावरफुल होना है। तो national power is both a means as well as an end. Second is ability to secure goals of national interest. Obviously national power हमें नेशनल इंटरेस्ट को सिक्योर करने में, जो बाकी गोल्स हैं उनको अचीव करने में बहुत ज्यादा हेल्प करता है। National power is dynamic and relative in character. Relative का मतलब है कनेक्टेड, ठीक है। तो National Power टाइम और रिसोर्सेज से कनेक्टेड है। तो एक पर्टिकुलर नेशन को आप जज करते हो उसके रिसोर्सेज के ऊपर, ठीक है, उसकी कैपेबिलिटीज क्या है, उसकी एबिलिटीज क्या है, और उसको कंपेयर करते हो national power of other nations. यानी चाइना का National Power कितना है, इंडिया का National Power कितना है, पाकिस्तान का National Power कितना है, रशिया का National Power कितना है, इन सारी नेशंस को आपस में आप कंपेयर भी करते हो, एनालाइज भी करते हो। पहले देखा जाता है कि उनकी खुद की कैपेबिलिटी क्या है, इसको कंपेयर किया भी जा सकता है या नहीं किया जा सकता है, पहले तो वही देखेंगे, ठीक है, क्या कंपैरिजन के लायक हैं ये, ठीक है, उसके बाद हम इनको आपस में कंपेयर करते हैं। फिर National Power जो है बहुत ज्यादा डायनेमिक है। पावर खुद में ही बहुत ज्यादा डायनेमिक कॉन्सेप्ट है। कभी किसी के पास बहुत ज्यादा पावर होगा, कभी किसी के पास बहुत कम पावर होगा। It keeps on increasing, it keeps on decreasing. कोई भी नेशन कभी भी बहुत पावरफुल थी, अब वो बिल्कुल ही पावरफुल नहीं है, ठीक है। कोई नेशन बिल्कुल वीक थी पास्ट में, लेकिन आज वो बहुत पावरफुल है और पावरफुल होती ही जा रही है। और ये इसका इंक्रीज होना, इसका डिक्रीज होना मल्टीपल फैक्टर्स पर डिपेंड करता है। ये इस पर भी डिपेंड करता है कि इसके जो साथी नेशंस हैं, जिसके एक तरीके से नेबर नेशंस हैं, उनका किस तरीके से पावर बढ़ रहा है, उनका किस तरीके से पावर डिक्रीज हो रहा है, ये उन सब पर भी डिपेंड करता है।
No two nations have equal power. दो नेशंस की कभी भी इक्वल पावर नहीं हो सकती है। पावर कभी भी यार इक्वल नहीं हो सकता है, राइट। आपको रफली लगेगा कि हाँ दोनों नेशंस के पास इक्वल पावर है, बट एक्चुअल में वाटर टाइट कंपार्टमेंट्स में आप ये नहीं कह सकते हाँ दोनों नेशंस के पास बिल्कुल बराबर मिलिट्री पावर है, दोनों के पास बिल्कुल बराबर पावर है, ऐसा कभी भी नहीं हो सकता है। Actual power and potential power, notes जरूर से टेलीग्राम पर चेकआउट कर लीजिएगा। किसी नेशन का अगर हमें पावर एनालाइज करना, उसकी स्ट्रेंथ एनालाइज करनी है, तो एक्चुअल पावर और पोटेंशियल पावर दोनों को ही समझना होगा। एक्चुअल पावर वो पावर है जो इमीडिएटली आपके पास है, ठीक है। जैसे अभी मुझे पावर की जरूरत है किसी नेशन को, तो तुरंत उसके पास वो पावर अवेलेबल है, तो उसको कहेंगे एक्चुअल पावर। पोटेंशियल पावर वो पावर है जब कोई एक क्राइसिस की सिचुएशन आ जाती है तब वो देखने को मिलता है, राइट। जब कोई बहुत ज्यादा क्राइसिस की सिचुएशन आ जाती है, ऐसी सिचुएशन के जहां पर हमें सच में पावर की बहुत ज्यादा जरूरत है, तब जो पावर हमें देखने को मिलता है उसको कहते हैं पोटेंशियल पावर। तो किसी नेशन की जो क्राइसिस मैनेजमेंट एबिलिटी आप देखते हो वो उसका पोटेंशियल पावर होता है। जब फ्यूचर में कभी पावर की हमें जरूरत पड़ेगी, वो जो पावर है वो पोटेंशियल पावर कहलाएगा। So national power is a basis as well as a means of foreign policy. जो फॉरेन पॉलिसी किसी पर्टिकुलर नेशन किस, किसी पर्टिकुलर स्टेट की, वो किस बेसिस पर फॉर्म होती है? वो National Power के बेसिस पर फॉर्म होती है। आपकी फॉरेन पॉलिसी, आपके नेशन की फॉरेन पॉलिसी आपके नेशनल इंटरेस्ट को अचीव कर पाएगी या नहीं कर पाएगी, ये National Power पर ही डिपेंड करता है। क्यों? क्योंकि उसी के बेसिस पर फॉरेन पॉलिसी डिजाइन की गई है। आपके डिप्लोमेट्स क्या बोल पाएंगे, क्या नहीं बोल पाएंगे इंटरनेशनल फोरम्स पर, ये डिपेंड करता है आपके पास कितना National Power है। अब हम डिस्कस करने वाले हैं dimensions of national power. जो पार्ट टू है इस वीडियो का वो भी बहुत ज्यादा जल्दी आ जाएगा। तो जो तीन तरीके के पावर, जो थ्री फॉर्म्स हैं पावर की, ठीक है, psychological power, economic power, military power, ये तीनों ही पावर एक दूसरे से कनेक्टेड हैं। ये बेसिकली डायमेंशंस हैं National Power के, राइट। ये तीनों एक दूसरे से कनेक्टेड हैं, इंटर रिलेटेड हैं। देखो, जब तक तुम्हारे पास इकोनॉमिक पावर नहीं होगी, जब तक तुम्हारे पास पैसा नहीं होगा, तब तक मिलिट्री पावर नहीं होगी। क्यों? क्योंकि तुम मिलिट्री इक्विपमेंट्स नहीं खरीद पाओगे, आर्म्स नहीं खरीद पाओगे, राइट, आर्मामेंट्स नहीं खरीद पाओगे। इसलिए इकोनॉमिक पावर है आपके पास तभी आपके पास मिलिट्री पावर है। अब जिसके पास इकोनॉमिक और मिलिट्री पावर है, अगर उसके पास दिमाग नहीं है, साइकोलॉजिकल पावर नहीं है, खेलना नहीं आता है, माइंड गेम्स नहीं खेलना आता, तो कोई मतलब नहीं रह जाता इन दोनों ही पावर का, राइट। इसीलिए तीनों इंटर रिलेटेड है। किसी नेशन की सिक्योरिटी उसके मिलिट्री पावर पर डिपेंड करती है। आपको अपनी टेरिटोरियल इंटीग्रिटी बनाकर रखनी है, अपने सिटीजन्स को प्रोटेक्ट करना है, तो भाई military power is a must. अक्सर देखते होंगे न्यू-, न्यूज चैनल्स में आपने अक्सर देखा होगा कि इसने इतना एक्सपेंडिचर खर्च किया है अपने मिलिट्री पर, चाइना ने इतना एक्सपेंडिचर इंक्रीज कर दिया है, यूएस ने इतना खर्चा किया है अपने मिलिट्री पर। वो क्यों देखते हो? Because security is very vital. Security बहुत ज्यादा जरूरी है यार किसी भी नेशन के लिए, इसीलिए इतना ज्यादा आप पैसा लगाते हो मिलिट्री पर। सबसे बड़ी स्टैंडिंग आर्मी, ठीक है, सबसे बड़ी स्टैंडिंग आर्मी दुनिया में है यार चाइना की, उसके बाद आती है इंडिया की। क्यों है?
Because security is very important. उस स्टेट की क्या इंपॉर्टेंस होगी इंटरनेशनल फोरम पर, ठीक है, उसकी क्या वैल्यू होगी, इसका क्या स्टेटस होगा, ये उसकी मिलिट्री पावर पर डिपेंड करता है। किसी भी स्टेट को आप सुपर पावर या बहुत ही ज्यादा बिग पावर नहीं कह सकते जब तक उसके पास मिलिट्री पावर नहीं है। और याद रखिएगा, मिलिट्री पावर इकोनॉमिक पावर के बिना अचीव नहीं किया जा सकता है। Next is economic power. अपनी नेशन की नीड सेटिस्फाई करने के लिए, अपने सिटीजन्स की नीड सेटिस्फाई करने के लिए, इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए इकोनॉमिक पावर का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बाकी नेशंस को कंट्रोल करने के लिए कि आप उनको इकोनॉमिक गुड्स डिनाई कर सके, अपनी सर्विसेज डिनाई कर सके, उसके लिए आपके पास इकोनॉमिक पावर होना ज़रूरी है। खुद को मिलिट्रीली स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए इकोनॉमिक पावर का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बाकी नेशंस को जो लोन्स दोगे आप, इकोनॉमिक हेल्प प्रोवाइड करोगे, वो कब कर पाओगे? जब आपके पास इकोनॉमिक पावर होगा। चाइना क्या कर रहा है? चाइना यही करता है, जो कमजोर नेशंस रहते हैं उनको लोन देता है और बाद में उनकी जगह पर कब्जा करने लगता है, right? Why China can do that? Because उसके पास इकोनॉमिक पावर है। बाकी स्टेट्स के बिहेवियर को कंट्रोल करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है इकोनॉमिक पावर। तो इकोनॉमिक पावर को अगर हमें इवेलुएट करना है तो कौन-कौन से फैक्टर्स पर फोकस करना चाहिए? रॉ मटेरियल्स देखने चाहिए, नेचुरल रिसोर्सेज कितने उस नेशन के पास, फूड स्टॉक्स कितना, इंडस्ट्रियल एंड टेक्नोलॉजिकल कैपेसिटी क्या है, राइट? ये सारी चीजें जब आप देखोगे तो किसी नेशन का इकोनॉमिक पावर पता लगा सकते हो। Third and last dimension of national power is psychological power. हर जगह यार लड़ाई ज़रूरी नहीं होती है, कहीं पे आपको एक तरीके से माइंड गेम्स खेलने होते हैं अपनी बात मनवाने के लिए, राइट? तो psychological power is all about propaganda and persuasion. Communication के जब से मीन्स इंक्रीज हुए हैं, मास मीडिया इंक्रीज हुई है, ठीक है, फॉरेन पॉलिसी में भी काफ़ी हद तक बदलाव आए हैं और साइकोलॉजिकल पावर का ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ किया जा रहा है। किसी भी नेशन के पास अगर मिलिट्री पावर बहुत ज़्यादा, इकोनॉमिक पावर भी बहुत ज़्यादा है, लेकिन साइकोलॉजिकल पावर बहुत कम है, उसके डिप्लोमेट्स को डील करना नहीं आता है सिचुएशन से, इंटरनेशनल फोरम्स पर सही से बोलना नहीं आता है, गलत चीज़ें बोल देते हैं, तो उसके दोनों ही पावर्स का कोई मतलब नहीं है, because psychologically वो बहुत वीक है, राइट? दूसरे नेशन के लीडर्स को इन्फ्लुएंस करना, राइट, वहाँ के लोगों को इन्फ्लुएंस करना through your culture and psychological power, ये बहुत बड़ी चीज़ होती है। तो ये तीनों ही डायमेंशंस आपस में कनेक्टेड हैं, राइट? ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। So thank you so much for watching this video friends, and we'll meet soon in the next video. Good luck.